नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है दो जनवरी सोमवार सुबह सवा छह बजे राजस्थान की बड़ी खबरें। साल के पहले दिन पूनिया उदयपुर से 20 किलोमीटर दूर कैलाशपुरी में एकलिंग नाथ जी के दरबार में माथा टेकने पहुंचे। इस दौरान वीआईपी दर्शन को लेकर मौके पर मौजूद लोगों ने सतीश पूनिया और उनके समर्थकों से बहस की। कई लोगों ने वीआईपी दर्शन का विरोध किया। यही नहीं, ट्रस्ट के कई गार्ड्स ने भी बीजेपी के स्थानीय कार्यकर्ताओं को लताड़ लगाते हुए मंदिर में इस तरह नेतागिरी नहीं करने की बात कह दी। करीब पांच मिनट तक लोगों ने पूनिया के साथ आए पदाधिकारियों को भला बुरा भी कहा। नए साल के पहले दिन रविवार को सीकर के खाटू श्याम जी कस्बे में एक धर्मशाला को तोड़ने की कार्रवाई की गई। धर्मशाला की जगह मंदिर का नया एग्जिट रूट बनेगा। कार्रवाई के दौरान प्रशासनिक अधिकारी भी मौजूद रहे। दरअसल खाटू श्याम मंदिर में आने वाले श्रद्धालुओं को किसी तरह की कोई परेशानी न हो, इसके लिए खाटू श्याम कस्बे में कई बदलाव किए जा रहे हैं। इसी के तहत कानपुर धर्मशाला की जगह मंदिर का नया एग्जिट रूट बनना है। रविवार सुबह एसडीएम प्रतिभा वर्मा, तहसीलदार विपुल चौधरी, डीवाईएसपी विजय सिंह, थानाधिकारी सुभाष यादव सहित जाब्ता मौके पर पहुंचा। यहां धर्मशाला में बनी दुकानों के मालिकों को दुकान खाली करने के लिए एक घंटे का समय दिया गया। इसके बाद छह जेसीबी मशीनों से धर्मशाला को तोड़ा गया। नए साल के मौके पर घरेलू एलपीजी उपभोक्ताओं के लिए राहत की खबर है। एक जनवरी 2023 को घरेलू सिलेंडर के दाम यथावत और कमर्शियल सिलेंडर महंगा हुआ है। बीते साल में पांच बार एलपीजी सिलेंडर के दाम में बदलाव हुआ है और हर बार सिलेंडर महंगा ही हुआ है, लेकिन नए साल के मौके पर घरेलू सिलेंडर के दाम यथावत हैं और कमर्शियल सिलेंडर के दाम पच्चीस रुपये बढ़े हैं। आपको बता दें कि बीते साल 2022 में घरेलू सिलेंडर के दाम करीब एक सौ चौपन रुपये बढ़े और कमर्शियल सिलेंडर के दाम में 18 बार बदलाव हुए और अब नए साल के मौके पर केवल कमर्शियल सिलेंडर के दाम में ही बढ़ोतरी हुई है। राजस्थान की गहलोत सरकार साल में पेयजल उपभोक्ताओं को गुड न्यूज दे सकती है। राज्य सरकार इस बजट में पेयजल उपभोक्ताओं के लिए पंद्रह हजार लीटर पर छूट की बंदिशें हटा सकती है। अगर ऐसा हुआ तो सरकार का चुनाव से पहले बड़ा फैसला होगा। फिलहाल सरकार पंद्रह हजार लीटर पर उपभोग करने वाले उपभोक्ताओं को छूट का लाभ दे रही है, जिससे वाटर चार्जेस पर पचपन रुपए और सीवरेज चार्जेस पर अठारह रुपये पंद्रह पैसे की छूट दी जा रही है। कुल तिहत्तर रुपये पंद्रह पैसे की छूट सरकार की तरफ से दी जा रही है। पेयजल उपभोक्ताओं को सिर्फ स्थायी शुल्क के सत्ताईस रुपये पचास पैसे और मीटर सर्विस बाईस रुपये प्रति माह देने पड़ते हैं, यानी उनचास रुपये पचास पैसे का बिल देना होता है। राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने नववर्ष के अवसर पर शनिवार को मुख्यमंत्री निवास पर जरूरतमंद लोगों को कंबल वितरित किए। गहलोत ने मुख्यमंत्री निवास पर आए जरूरतमंद लोगों से आत्मीयता से बात की और उनके हालचाल पूछे। उन्होंने प्रदेश सरकार द्वारा चलाई जा रही योजनाओं से मिल रहे लाभों के बारे में जानकारी ली। सभी लोगों ने मुख्यमंत्री चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा योजना, महात्मा गांधी अंग्रेजी माध्यम स्कूल आदि जन कल्याणकारी योजनाओं के क्रियान्वयन पर संतोष जताया और गहलोत सरकार को धन्यवाद ज्ञापित किया।
हैदराबाद में फ्लैट दिलाने के नाम पर ठगी करने के मामले में सिविल लाइन थाना पुलिस ने दो को गिरफ्तार किया है। दोनों को पुलिस ने हैदराबाद से गिरफ्तार किया। आरोपियों ने फ्लैट के एवज में पचहत्तर लाख रुपए लिए और बाद में फोन उठाना ही बंद कर दिया। पीड़ित की रिपोर्ट पर अजमेर के सिविल लाइन थाना पुलिस ने मामला दर्ज कर कार्यवाही की। सिविल लाइन थाना प्रभारी दलबीर सिंह फौजदार ने बताया कि गेल कॉलोनी माखूपुरा के अजमेर के नौशाद अली ने पुलिस अधीक्षक को शिकायत दी। शीतलहर और घने कोहरे के साथ नए साल 2023 का आगाज हो चुका है। नए साल के साथ रात के तापमान में एक डिग्री की गिरावट दर्ज की गई है। इसके साथ ही फतेहपुर सीकर जिला क्षेत्र प्रदेश का सबसे ठंडा जिला रहा। आपको बता दें कि वहीं दूसरे स्थान पर चूरू जिले का रात का न्यूनतम तापमान एक दशमलव छह डिग्री सेल्सियस रहा। पाली जिले का रात का तापमान अन्य जिलों से अधिक ग्यारह दशमलव छह डिग्री सेल्सियस रहा। पाली जिले का न्यूनतम तापमान दस दशमलव आठ डिग्री सेल्सियस रहा। नए साल के पावन मौके पर रविवार को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू, उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी समेत पक्ष एवं विपक्ष के तमाम नेताओं ने देशवासियों को नववर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं दी। नए साल के मौके पर राष्ट्रपति मुर्मू ने देशवासियों को शुभकामनाएं दी है। उन्होंने ट्वीट किया, वर्ष 2023 हम सभी के जीवन में नई प्रेरणा, लक्ष्य और उपलब्धि लेकर आए। आइए हम लोग खुद को देश की एकता, अखंडता और समावेशी विकास के लिए समर्पित करें। रेलवे बोर्ड में सदस्य अवसंरचना अनिल कुमार लाहोटी ने रविवार को रेलवे बोर्ड के नए अध्यक्ष एवं मुख्य कार्यकारी अधिकारी का पदभार ग्रहण किया। मंत्रिमंडल की नियुक्ति समिति ने 1 जनवरी 2023 से लाहोटी के रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष और मुख्य कार्यकारी अधिकारी के पद पर नियुक्ति को मंजूरी दी है। उन्होंने 17 दिसंबर 2022 को ही रेलवे बोर्ड में सदस्य इंफ्रास्ट्रक्चर के रूप में पदभार संभाला था। इससे पूर्व वो मध्य रेल मुंबई में महाप्रबंधक थे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 3 जनवरी को वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से 108वीं भारतीय विज्ञान कांग्रेस को संबोधित करेंगे। आईएससी का 108वां वार्षिक सत्र राष्ट्र संत तुकड़ोजी महाराज नागपुर विश्वविद्यालय में आयोजित किया जाएगा, जो इस वर्ष अपनी शताब्दी भी मना रहा है। प्रधानमंत्री कार्यालय के मुताबिक इस वर्ष के आईएससी का मुख्य विषय महिला सशक्तिकरण के साथ सतत विकास के लिए विज्ञान और प्रौद्योगिकी है। मोदी मंगलवार को साढ़े दस बजे वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से 108वीं भारतीय विज्ञान कांग्रेस को संबोधित करेंगे। राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने विभिन्न योजनाओं के लिए 14 करोड़ 80 लाख रुपए के अतिरिक्त वित्तीय प्रस्ताव का अनुमोदन किया है। इस क्षेत्र में विद्यार्थियों के लिए छात्रावास, कक्षा कक्षों का निर्माण कराने सहित खेल सुविधाएं उपलब्ध कराई जाएंगी। रणथंभौर में नववर्ष पर टाइगर सफारी करने वाले सैलानियों का स्वागत किया गया। गणेश धाम गेट पर वन विभाग ने सैलानियों का माला पहनाकर स्वागत किया। इसी के साथ ही सैलानियों को नववर्ष की शुभकामनाएं दी गई। वन विभाग के कर्मचारियों के साथ यहां इस दौरान पथिक लोक सेवा समिति के कार्यकर्ताओं ने भी सैलानियों का स्वागत किया।
राजस्थान के पूर्व मंत्री व कांग्रेस के गुजरात प्रभारी रघु शर्मा रविवार को एक दिवसीय दौरे पर अजमेर पहुंचे। शर्मा का कांग्रेसी कार्यकर्ता और कर्मचारी संगठनों की ओर से जगह जगह पर स्वागत किया गया। शर्मा ने सर्किट हाउस में मीडिया से बातचीत में कहा कि नसीराबाद से देवली हाईवे बनने पर पश्चिम राजस्थान से कई राज्य सीधे जुड़ जाएंगे। इसे लेकर उन्होंने केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी को पत्र भेजा था, जिसका उन्हें सकारात्मक जवाब मिला। शर्मा ने कांग्रेस में चल रही गुटबाजी पर कहा कि राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा से पार्टी में एकजुटता बढ़ी है और राजस्थान में ये यात्रा कामयाब साबित हुई है। राष्ट्रपति बनने के बाद द्रौपदी मुर्मू कल तीन और चार जनवरी को पहली बार राजस्थान दौरे पर आ रही हैं। सेना के विशेष विमान से राष्ट्रपति तीन जनवरी को जयपुर पहुंचेंगी। यहां वो राजभवन में बने संविधान पार्क का उद्घाटन करेंगी। इसके बाद सेना के विशेष विमान से वो माउंट आबू के लिए रवाना होंगी, जहां वो ब्रह्म कुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय के कार्यक्रम में बतौर मुख्य अतिथि शामिल होंगी। वहीं चार जनवरी को पाली के रोहट में राष्ट्रीय जम्बूरी में शामिल होंगी। सवाई माधोपुर के रणथंभौर में बॉलीवुड के हॉट कपल मलाइका अरोड़ा और अर्जुन कपूर ने न्यू ईयर सेलिब्रेट किया। इस दौरान उनके साथ एक्टर वरुण धवन और उनकी वाइफ नताशा और मोहित मारवा व उनकी वाइफ अंतरा मोतीवाला भी साथ रहे। बी टाउन के स्टार्स ने साल 2022 के आखिरी दिन देर रात तक यहां नाइट पार्टी एंजॉय की। सभी स्टार्स ने यहां रणथंभौर के होटल ओबेरॉय में साल के आखिरी रात को खूब एंजॉय किया। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।